कुछ फिल्में सिर्फ बॉक्स ऑफिस पर 500 या 600 करोड़ रुपए बनाने के लिए ही नहीं होती। कुछ फिल्में सिर्फ अवार्ड्स के लिए ही नहीं होती, तारीफ के लिए ही नहीं होती, बल्कि इसलिए होती है कि अच्छे सिनेमा में भरोसा कायम रहे, ये यकीन रहे कि शानदार फिल्में अब भी बनती है। एक्टिंग का मापदंड अभी भी काफ़ी ऊंचा है। इस फिल्म को बनाने में लगभग 16 साल लगे हैं और फिल्म देखकर आप 16 साल का दर्द भी महसूस करते हैं। ये फिल्म साल 2008 में आई बेन्यामिन के नोबेल आडुजीवितम पर आधारित है और ये फिल्म एक सच्ची घटना पर आधारित है। साल 2008 में ही जब ब्लेसी ने ये नोवेल पढ़े तो इस पर फिल्म बनाने के सोचे, लेकिन कई दिक्कतों के बाद ये फिल्म फाइनली अब बन पाई है। ये कहानी है नजीब नाम की एक शख्स की जो मजदूरी करने सऊदी जाते हैं और वहां एक बूचड़खाने में फंस जाते हैं, जहां उसे बकरियों की देखरेख करने का काम करना पड़ता है। वो कैसे वहां से बचते हैं, यही फिल्म में दिखाया गया है। इस फिल्म को देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। किसी दूसरे देश में जब कोई फंस जाता है तो उसके साथ क्या कुछ हो सकता है, वो इस फिल्म में जिस तरह से दिखाया गया है वो आपको हिला डालता है। आप सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि क्या अपना देश छोड़कर जाना चाहिए। फर्स्ट हाफ काफ़ी अच्छा है, बिना कुछ देर किए फिल्म अपने मुद्दे पर आ जाती है, लेकिन दूसरे हाफ में जो होता है वो आप देख नहीं पाएंगे। कैसे पानी की एक बूंद के लिए तरसते हैं लोग, जानवरों के बीच जानवर की तरह रहते हैं इंसान। ये सब देखकर आपको यकीन नहीं होगा कि ऐसा भी होता है। विदेशियों की भाषा भी समझ में नहीं आती है, लेकिन शायद जो दर्द नजीब महसूस करते हैं वो दर्द डायरेक्टर आपको भी महसूस कराना चाहते हैं, इसलिए इस फिल्म में सबटाइटल नहीं डाले गए हैं। फिल्म आपको उस दर्द को बहुत ही अच्छे से महसूस करा देती है, ये यकीन दिला देती है कि शानदार सिनेमा अब भी बन सकता है, बस बनाने वाला चाहिए। तो आप लोग comment करके बताइए कि आप लोग the goat life movie को देखे या फिर नहीं देखे, और अगर देखे तो आप लोगों को the goat life movie कैसी लगी comment करके ज़रूर बताइएगा।
तो चलिए अब हम आप लोगों से विदा लेना चाहते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दीजिएगा और हमसे जुड़े रहने के लिए इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है।